Hello friends, welcome back to another video. इस वीडियो में हम INDIAN POLITY के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो आपके आने वाले सभी हिमाचल प्रदेश के एग्जामिनेशंस के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे, चाहे फिर आपका ALLIED का एग्जामिनेशन है या आपका हाई कोर्ट का है, पटवारी का है या पुलिस का है, सभी एग्जामिनेशन के लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो पहला क्वेश्चन है आज का, भारतीय संविधान में दिए गए विषयों की कितनी सूचियां दी गई हैं? How many list of subjects are given in Indian constitution? ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में थ्री टाइप्स की लिस्ट्स हैं। थ्री टाइप्स कौन कौन सी? एक तो यूनियन लिस्ट, यूनियन लिस्ट हो गई, number two state, state list, state list and number तीन कंकरेंट लिस्ट, समवर्ती सूची, कंकरेंट लिस्ट। इनका वर्णन सेवन्थ शेड्यूल में किया गया है। Seventh schedule of Indian constitution में तीन सूचियां दी गई है, एक तो संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची हिंदी में। हमारी एजुकेशन जो है ये कंकरेंट लिस्ट में आती है। Okay, education. नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान का संरक्षक है? Who is the custodian of Indian constitution from the following? Indian constitution का कौन सा, कौन संरक्षक है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, भारत के राष्ट्रपति, prime minister of India, secretary of Lok Sabha या supreme court of India. The custodian of Indian constitution is supreme court of India. Bharat का उच्चतम न्यायालय भारतीय, भारत के संविधान का संरक्षक है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट फाइव में, भारतीय संविधान के पार्ट फाइव में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात की गई है, आर्टिकल 124 से 147 तक। वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट में टोटल 34 जो है 34 न्यायाधीश हैं, जजेस हैं, जिनमें से 33 न्यायाधीश हैं और एक जो है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। टोटल जो है 34 है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है डी वाई चंद्रचूड़। अगर बात करें सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के उद्घाटन की, तो इसका उद्घाटन हुआ था अट्ठाईस जनवरी, 28 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र निम्न में से किसे सौंपता है? लोकसभा स्पीकर एड्रेसेस हिज और her resignation to whom among the following. Lok Sabha का स्पीकर को अगर अपना रेजिग्नेशन देना है, रिजाइन देना है, तो वो अपना रेजिग्नेशन डिप्टी स्पीकर को देगा, उपाध्यक्ष को देगा। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, उपाध्यक्ष को देगा, डिप्टी स्पीकर को। देखिए, लोकसभा स्पीकर के पास पावर होती है, वो तय कर सकता है कि कोई भी विधेयक जो है, कोई भी बिल जो है, मनी बिल है या नहीं है, ये तय करता है लोकसभा स्पीकर। ओके, और अपना इस्तीफा, अपना त्यागपत्र वो डिप्टी स्पीकर को सौंपता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में चौथा आम चुनाव कब हुआ था? When was fourth general election held in India? तो फोर्थ जनरल इलेक्शन हुए थे उन्नीस सौ सतासठ सतासठ में, और ये इस लोकसभा का कार्यकाल उन्नीस सौ सतासठ से 1970 तक चला था। फर्स्ट जनरल इलेक्शन हुए थे उन्नीस सौ बावन में, और यहाँ पे फोर्थ पूछा है तो फोर्थ हुए थे 1967 में, उन्नीस सौ सतासठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1975 ईस्वी में संकटकाल की घोषणा किस अनुच्छेद के अंतर्गत की गई थी? Under which article emergency was declared in 1975? यहाँ पे घुमा के ये पूछा है कि जब इमरजेंसी लगती है तो उसमें कौन सा आर्टिकल यूज होता है? आपातकाल तीन हैं, 360, 356 और 352। 368 नहीं है, ये संविधान संशोधन से संबंधित है, आर्टिकल 368 संविधान संशोधन। आर्टिकल 360 जो है ये वित्तीय आपातकाल है। वित्तीय आपातकाल आज तक भारत में एक भी बार नहीं लगा है। यहाँ पे इमरजेंसी पूछा है, जो इमरजेंसी लगी थी तो इमरजेंसी नेशनल इमरजेंसी लगती है आर्टिकल 352 के तहत, नेशनल इमरजेंसी, ओके। राष्ट्रीय आपातकाल तीन सौ बावन, बचता है अब तीन सौ छप्पन। आर्टिकल तीन सौ छप्पन के तहत लगता है राष्ट्रपति शासन, प्रेसिडेंट रूल, राष्ट्रपति शासन। प्रेसिडेंट रूल सबसे पहले पंजाब में लगा था, पंजाब में लगा था उन्नीस सौ इक्यावन में सबसे पहले। अब प्रेसिडेंट रूल, राष्ट्रपति शासन और नेशनल इमरजेंसी के बीच में डिफरेंस क्या है? तो नेशनल इमरजेंसी जो है ये पूरे देश में एक साथ लगती है, प्रेसिडेंट रूल जो है ये किसी एक स्टेट या पर्टिकुलर एरिया में लगाया जाता है। ये जो राष्ट्रपति शासन है, प्रेसिडेंट रूल है, आर्टिकल तीन सौ छप्पन के तहत ये मैक्सिमम तीन साल तक के लिए ही लगाया जा सकता है। और ये जो नेशनल इमरजेंसी है आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत लगती है, इसकी कोई लिमिट नहीं है, इसे हर छः वर्षों के बाद जो है बढ़ाया जा सकता है। सॉरी, सिक्स मंथ्स, सिक्स मंथ्स के गैप में इसको हर छः महीने के लिए बढ़ाया जा सकता है। उन्नीस सौ पचहत्तर में जो इमरजेंसी लगी थी, इसके कारणों और इसकी परिस्थितियों का पता लगाने के लिए शाह आयोग का गठन किया गया था। शाह आयोग, ओके, इसको ध्यान रखें, शाह आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद छुआछूत को समाप्त करने से संबंधित है? Which article of the Indian constitution deals with the abolition of untouchability. तो अनटचेबिलिटी का एबोलिशन के लिए आर्टिकल 17 है। आर्टिकल 17 में लिखा गया है छुआछूत एक दंडनीय अपराध है। ओके, ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, आर्टिकल 17। आर्टिकल 15 है, अनुच्छेद 15 है कि आप किसी के साथ भी धर्म, जाति, लिंग, किसी की नस्ल या जन्म स्थान के आधार पर किसी के साथ जो है भेदभाव करना जो है निषेध है। ओके, आर्टिकल 18 है अबोलिशन ऑफ टाइटल्स, यानी उपाधियों का अंत। ओके, उपाधियों का अंत है इसमें, यानी कोई भी नागरिक किसी भी प्रकार की उपाधि नहीं ग्रहण कर सकता। आर्टिकल 16 है अवसर की समानता, इक्वल अपॉर्चुनिटी, अवसर की समानता का अधिकार। सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल 32, आर्टिकल 32 है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जिसे बी आर अंबेडकर ने हार्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा है, भारतीय संविधान का हृदय। आर्टिकल 32 को कहा है। आर्टिकल 32 के तहत आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपके फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन हो रहा है, हनन हो रहा है, या आप आर्टिकल 226, दो, आर्टिकल 226 के तहत आप हाई कोर्ट में जा सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपके फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन हो रहा है। आर्टिकल डबल टू सिक्स के तहत आप हाई कोर्ट जा सकते हैं और आर्टिकल 32 के तहत आप सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के चुनाव आयुक्त, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति की जाती है। The chief election commissioner of India is appointed by, chief election commissioner of India की अपॉइंटमेंट की जाती है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, राष्ट्रपति। ये जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, इनका जो टेन्योर होता है, कार्यकाल होता है इनका, इनका कार्यकाल जो है या तो 6 वर्ष का होता है, 6 इयर्स, या 65 ईयर्स एज तक। ओके, अगर इनके 6 वर्ष उनके ड्यूटी के पूरे हो जाते हैं या इनकी उम्र जो है 65 वर्ष हो जाती है, जो पहले हो जाता है, उसके अनुसार इनकी रिटायरमेंट हो जाती है। सो लास्ट क्वेश्चन मैं पूछूंगा आपसे, भारत में संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? Who presides over the joint session of parliament in India? संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करता है, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करता है, लोकसभा स्पीकर करता है या प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। इनमें से कौन सा ज्वाइंट सेशन की अध्यक्षता करता है? कमेंट सेक्शन में लिखिए अपना आंसर।